दोस्तो सब्सक्राइब करो टेक्नोबाज को और प्रिस करो इस घंटे को ताकि आप देख पाऊ वीडियोज सबसे पहले अगर आपके चैनल का इंट्रो नहीं है अगर है भी तो अगर वो प्रोफेशनल नहीं है तो आपके चैनल में वो अतनी मज़े के बात नहीं रहती है तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ सबसे easiest way इंट्रो बनाने का वैसे तो आप इंट्रो Sony Vegas Pro से या फिर Adobe After Effects या फिर Premiere Pro से भी बना सकते हैं बट यह बहुत ही lengthy या फिर बहुत ही कहलो difficult process है बट मैं आज बात कने वाला हूँ easiest way के बारे में जिसे आप easy तरियके से इंट्रो बना सकते हो और ज्यादा time taking भी नहीं होगा So without any further ado, let's get started This is Ayan and you are watching me on channel Technobuzz तो यह है panzoid.com इस page की link भी आपको नीचे description में मिल जाएगी इस page पे आप categories wise जो है template आप choose कर सकते है इसमें काफी सारी categories आप यहां से या फिर आपको trending जो भी template चाहिए या latest, top, following या search भी कर सकते हैं यहां से यहां millions of templates हैं, काफी template है जो कि आपकी channel को suit करे आप वो template को यहां से select कर सकते हैं या यहां से pick कर सकते हैं आप यहां से intro प्लस outro भी बना सकते हैं आपको इसे open करना है और पर नीचे open in आपको editor में इसे open करना है और यहां से आप इस template में कुछ customization कर सकते हैं, कुछ क्या बहुत ही customization कर सकते हैं आपको यहां पर जो side में एक tick mark का sign दिख रहा है इसे click करना है और यहां पर आप video resolution को set कर सकते हैं मैंने 1920 into 1080p किया है और फिर यहां पर frame rate भी आप set कर सकते हैं उसके बाद आप यहां play करके देख लें video को और इसकी जो frame rate है उसे set कर लें उसके बाद यहां पर से आप जो name है name को change करके of course आपने channel का name रखेंगे तो यहां पर आपको आना है और फिर यहां text पे click करके name पे click करना है और आपका जो भी channel name है वो यहां पे आप लिख दें मैं मैं तो अभी अपना टिकनो बाजनी मैं अपना आयान लिख रहा हूँ जो कि मेरा नाम है और नीचे से आप font को भी select कर सकते हैं आपका जो भी favorite font है उससे आप select कर लें और उसके बाद नीचे में एक option आपको दिखेगा height का आप उससे height भी increase कर सकते हैं पिर यहां से आप तो बस यह download का option है यहां पर आपको mode select करना है कि आपको कैसा download चाहिए good quality, extreme quality या fast तो मैंने यहां पर good quality select किया आप चाहें तो extreme quality भी select कर सकते हैं जिससे वो थोड़ा slow होगा render बट आपकी जो quality है काफी अच्छी रहेगी उसके बाद यहां से आप format को select करें और start video render कर लें यह यहां allow करना होगा और आपको कुछ देर wait करना होगा तो यह जो video rendering है यह शुरू हो चुकी है और इसके बाद पर यहां download your video आपके सामने option आएगा इस पे click कर दें तो आपका video नीचे Chrome में अगर हैं आप तो download हो चुका है अब इसे हम open करके आपको दिखाते हैं यह कैसा है सो गाइस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज हिट like on this video and subscribe this channel और हाँ अगर आपका कोई questions है या फिर feedback कोई है तो आप हैश्टेग ask Ayaan करके मुझसे questions पूछ सकते हैं और मैं हर संडे को आपके questions का answer दूँगा so that's it for today this is Ayaan, SIGN OUT